meta फिर से एक नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए। और आज आप मेरे साथ में सीखने वाले विंडोज़ का जो bootable pendrive है उसका पूरा सेटअप, तो बने रहिए मेरे साथ में वीडियो के एंड तक। सबसे पहले आपको गूगल में चले जाना है और गूगल में जाने के बाद में विंडोज़ का जो pendrive बनाते हैं उसका पूरा सेटअप आप मेरे साथ में देखेंगे आज। तो यहाँ पे विंडोज़ में जाने के बाद में आपको लिख देना है गूगल में download Windows 10 disk image. सबसे पहले आपको जो है download Windows 10 disk image पे आपको गूगल में सर्च करना है। और यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर जो माइक्रोसॉफ्ट का जो वेबसाइट दिखाई दे रहा है आपको सबसे ऊपर, सिंपली उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जो माइक्रोसॉफ्ट का ओरिजिनल वेबसाइट है माइक्रोसॉफ्ट डॉट कॉम का, उसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। और अभी देखिए मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। और ओपन होने के बाद में इस तरह से देखिए जो माइक्रोसॉफ्ट का वेबसाइट है ये देखिए, यहाँ पे अपन Windows 10 का जो पूरा सेटअप है यहाँ से अपन इंस्टॉल कैसे करेंगे उसके बारे में अपन सीखेंगे। तो बने रहिए मेरे साथ में वीडियो के एंड तक। तो सबसे पहले ये देखिए नीचे की ओर में अपने को आ जाना और यहाँ पे Download Tool नाउ करके ऑप्शन एक आपको नज़र आ रहा होगा। यहाँ पे जो Windows 10 की जो ISO फाइल है उसका सेटअप है, तो उसको अपन सबसे पहले अपन Download Tool नाउ पे अपन क्लिक कर देंगे। ये देखिए Download Tool नाउ पे मैं क्लिक कर देता हूँ और ये जो अपना ISO जो फाइल है विंडोज़ का वो अभी इंस्टॉल हो रहा है। नीचे की ओर देख सकते हैं आप, लेफ्ट साइड में जो कॉर्नर पे जो फाइल है यहाँ पे देखिए डाउनलोड हो रहा है। तो ये पूरा फाइल अपना इंस्टॉल होने के बाद में कौन सा सॉफ्टवेयर यूज़ करना है और उसको pendrive जो है अपना कैसा बना सकते हैं पूरा मैं आपको वीडियो में बताने वाला हूँ लाइव। तो बने रहिए मेरे साथ में वीडियो के एंड तक, तो आपको पूरा सेटअप जो है देखने को मिलेगा। जो भी रहेगा आपका Windows 10 का pendrive बूटेबल आप घर बैठे बना सकते हो। अब आपका सिस्टम करप्ट हो गया या फाइल करप्ट हो गई उसकी कोई ज़रूरत नहीं। आप इमीडिएटली अगर आपके पास में pendrive रेडी है तो इमीडिएटली आप वापस से विंडोज़ इंस्टॉल कर सकते हैं घर बैठे। किसी आपको कंप्यूटर सेंटर पे जाने की ज़रूरत नहीं, कुछ नहीं। इसका जो Windows 10 का जो ये आपको कहाँ से इंस्टॉल करना है, क्या इंस्टॉल करना है, उसका जो लिंक है वो मैं आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा, तो आप इजीली इंस्टॉल वहाँ से कर सकते हैं। ये देखिए अभी फाइल डाउनलोड हो गया, उसका मैं क्लिक कर देता हूँ, उसको ओपन करता हूँ। यहाँ पे देखिए ऐसा विंडो सामने आएगा, getting a few thing ready. यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगेगा अपने को और ये getting a few things ready कर रहा है सिस्टम, तो यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगेगा बस इमीडिएटली। और ये देखिए ऐसा इस प्रकार से अपना विंडो है।
इंस्टॉलेशन जो iso file है उसका इंस्टॉलेशन अभी हो रहा है, देखिए। और अभी इसके साथ में अपन को क्या करना है आगे वो बता दो। ये देखिए अभी नेक्स्ट विंडो ऐसा दिखाई देगा, applicable notice and licence terms का कंडीशन है, वहाँ पे आपको एक्सेप्ट पे क्लिक कर देना है। ये लाइसेंस का जो टर्म्स कंडीशन है वो आपको सामने पूरा देख दिखाई दे रहा होगा, इसको आप पढ़ सकते हैं कि जो विंडोज़ का लाइसेंस का जो टर्म्स है वो आपको सामने है। तो यहाँ पे अपने को एक्सेप्ट पे क्लिक कर देना है सिंपली। जो लाइसेंस की जो की है उसकी जो लाइसेंस का है तो वहाँ पे एक्सेप्ट पे मैं क्लिक कर देता हूँ सिंपली। और यहाँ पे देखिए फिर से getting getting a few things ready आ रहा है, तो थोड़ा सा टाइम और लगेगा। और नेक्स्ट का जो विंडो है वो आपको सामने यहाँ पे नज़र आ जाएगा। अभी देखिए देखते हैं नेक्स्ट में क्या आता है। बहुत ही इजी सेटअप है दोस्तों, आप, आप भी घर बैठे अपना जो bootable pendrive बना के रख सकते हैं, तो आपको सिस्टम करप्ट होने का, ख़राब होने का कोई दिक्कत नहीं आएगा और तुरंत आप इमीडिएटली नया जो विंडो है इंस्टॉल कर सकते हैं अपने सिस्टम में, किसी भी कंप्यूटर वाले के पास जाने। अभी देखिए ये देखिए नेक्स्ट सेटअप ऐसा आ रहा है, यहाँ पे बोल रहा है अपग्रेड the PC now, जो करंट पीसी है उसमें अपग्रेड करना है या फिर यहाँ पे नीचे जो ऑप्शन आ रहा है वहाँ पे क्रिएट इंस्टॉलेशन यूएसबी मतलब अदर पीसी के लिए अपने को यूएसबी या pendrive बनाना, तो नीचे वाला जो ऑप्शन है उस पर सिंपली क्लिक कर देना है, क्योंकि अपन दूसरे पीसी के लिए अपन pendrive रेडी कर रहे हैं अभी, ठीक है। और सामने देखिए ऐसा ऑप्शन आएगा, लैंग्वेज में मैं वहाँ पे जो आ रहा है वो उसको ऐसे ही रहने देना है। ये देखिए, और नीचे जो ऑप्शन दिया हुआ है यूज़ रिकमेंडेड दिस पीसी का, तो उसको अपने को टिक मार का जो उसको हटा देना है सिंपली, ठीक है। और इसके बाद में ये देखिए यहाँ पे सिक्सटी फोर बिट और थर्टी टू बिट दोनों बिट यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। तो अपने सिस्टम सेटिंग में जाके देख लेना है आपका जो सिस्टम है कौन कितने बिट का है, सिक्सटी फोर या थर्टी टू बिट का है। तो यहाँ पे मैं बहुत सेलेक्ट कर देता हूँ, सिक्सटी सिक्सटी फोर या थर्टी टू दोनों में से जो भी रहेगा आप बहुत सेलेक्ट करेंगे तो दोनों में जो रहेगा वो ऑटोमेटिकली सिस्टम अपना डिटेक्ट करेगा। तो आप सिस्टम सेटिंग में जाके ये देख सकते हैं कितना बिट आपका सिस्टम सपोर्ट कर रहा है। तो मैं अभी यहाँ पे बहुत पे सेलेक्ट कर देता हूँ और नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ सिंपली। और यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद में देखिए सिंपली ऐसा विंडो आपके सामने आएगा। यहाँ पे देखिए usb flash driver का ऑप्शन आ रहा है एक तो, और यहाँ पे आ रहा है USB iso file. यहाँ पे देखिए जो iso file जो करके आ रहा है, यहाँ पे आप डीवीडी जो उसको बना सकते हैं। और ये अगर बनाएंगे तो यहाँ पे देखिए पूरा डिटेल आपको नज़र आएगा कि आठ जी बी का आपको pendrive चाहिएगा ये बनाने के लिए कम से कम। तो मैं iso file पे क्लिक कर दूंगा कि मेरे को iso file में बनाना है सिंपली। तो iso file select कर देना है सिंपली और यहाँ पे फिर नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है आपको ईजीली। और यहाँ पे देखिए लोकेशन है, वहाँ पे मैं लिख देता हूँ विंडोज़ 10 ISO file. इस फाइल का जो नाम है वो अपन डेस्कटॉप पे लेके उसको सेव कर लेंगे। ये देखिए डेस्कटॉप पे मैंने ले लिया और Windows 10 ISO, और यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है सेव पे। फिर देखिए इस प्रकार से विंडो कुछ आपको सामने नज़र आएगा। ये देखिए अभी जो विंडोज़ का जो ISO file है वो यहाँ पे इंस्टॉल हो रहा है। यहाँ पे देखिए आपको प्रोग्रेस में ज़ीरो परसेंट दिख रहा होगा और यहाँ पे इसको सौ परसेंट तक पूरा होने देने का इंतज़ार आपको करना है। जैसे आपका इंटरनेट का स्पीड रहेगा उसके हिसाब से मिनिमम ये पंद्रह से बीस मिनट तक इसमें लगता है। जैसा आपका इंटरनेट का स्पीड रहेगा उसके हिसाब से तो पंद्रह बीस मिनट में जो ISO file आपका इंस्टॉल हो जाएगा आपके सिस्टम में। यहाँ पे पूरा सौ परसेंट तक का जो है कंप्लीट आपको कर लेना है और उसके बाद में मैं आपको आगे का सेटअप बताऊंगा। उसके बाद में कौन सा सॉफ्टवेयर आपको इंस्टॉल करना है आगे और उसके बाद में कैसे pendrive बने रहेगी। तो बने वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है हालांकि, तो आपको लेकिन पूरा जो इन्फॉर्मेशन है इस वीडियो में आज आपको मैं देने वाला हूँ। तो सिंपली इसको इंस्टॉलेशन यहाँ पे देखिए प्रोग्रेस करके आ रहा है, तो इसको सिंपली मैं होने देता हूँ और ये देखिए इसको होने देता हूँ मैं सौ परसेंट। और अभी थोड़ा सा क्या इंटरनेट के स्पीड के हिसाब से थोड़ा सा टाइम लग रहा है, जैसा आपका स्पीड रहेगा इंटरनेट के उसके हिसाब से ये आपका इंस्टॉल हो। अभी देखिए ये फाइल है जो डाउनलोड हो चुका है और ऐसा मेरे सामने विंडो सामने आ गया कि आपका जो फाइल है यहाँ पे ISO file download हो गया। इसको फिनिश करना है। ये देखिए इस प्रकार से आपको फिनिश कर देना है और आपका फाइल एकदम बन के यहाँ पे रेडी हो गया है। अभी देखिए ये देखिए अभी डेस्कटॉप पे जो आपका फाइल है पूरा इंस्टॉल हो गया। आपका आधा घंटा लगेगा कम से कम फाइल को इंस्टॉल होने में। और ये देखिए ISO file जो Windows 10 का है बन के रेडी हो चुका है। अभी आगे क्या करना है इसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ सिंपली। तो ये ISO file download होने के बाद में आपको Rufus करके एक जो सॉफ्टवेयर है दूसरा जिससे अपन bootable pendrive बनाते हैं, तो सबसे पहले वो उसको डाउनलोड करना है। तो सबसे पहले गूगल में चले जाना है और यहाँ पे गूगल में जाने के बाद में Rufus डाउनलोड कर देना है। Rufus डाउनलोड करने के बाद में उसका देखिए ये सबसे पहले create bootable USB driver the easy way, मतलब ये सॉफ्टवेयर अपने को इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो इसको सिंपली ये देखिए ऊपर चले जाना है Rufus में और नीचे की ओर आएंगे तो यहाँ पे देखिए उसका जो डाउनलोड का जो Links है यहाँ पे पूरा दिया रहता है। तो सबसे पहले का जो थ्री पॉइंट टू टू का जो Links है ऊपर वाला, उसको आपको सिंपली इंस्टॉल कर लेना है। और उस पर क्लिक करने के बाद में देखिए ऐसा विंडो आपके सामने नज़र आएगा। और इस प्रकार से मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो Rufus सॉफ्टवेयर है वो इंस्टॉल करने के बाद में किस प्रकार से आप ISO file को मर्ज करके bootable pendrive बना सकते हैं। तो बने रहिए।
मेरे साथ में। थोड़ा सा वीडियो लंबो ज़रूर होगा, लेकिन आपको पूरी इन्फॉर्मेशन है जो सीखने को मिलेगी। ये देखिए अभी जो आपका Rufus है वो इंस्टॉल हो गया है। ये देखिए इस प्रकार से ये सॉफ्टवेयर का जो है डाटा इस प्रकार से दिखेगा। इसको इंस्टॉल होने के बाद में अभी आपको नेक्स्ट क्या करना है, ISO file download हो गई और Rufus सॉफ्टवेयर भी इंस्टॉल हो गया। अभी बताता हूँ मैं दोनों को मर्ज करके अपन जो USB drive बनाते हैं उसको कैसे बनाएंगे। तो सबसे पहले अपने को क्या करना है, जो Rufus का जो सॉफ्टवेयर है उसको ओपन कर लेना है। देखिए Rufus का सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो गया, उसको सिंपली मैं ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे ये देखिए अभी उसको ओपन करेंगे और यहाँ पे उसको ओपन करने के बाद इस प्रकार से दिखाई देगी। ये देखिए सबसे पहले आपके सिस्टम में, लैपटॉप में जो भी है ऊपर जो ये देखिए थर्टी टू जी बी का मैंने pendrive लगा रखा है और यहाँ पे सेकंड सेलेक्ट ये विंडोज़ का जो मैंने ISO file है वो यहाँ पे मैंने सेलेक्ट करके ओपन कर लिया है। और यहाँ पे देखिए इमेज का जो है यहाँ पे स्टैंडर्ड का जो है अपना उसमें ही आपको रखना है, स्टैंडर्ड विंडोज़ इंस्टॉलेशन पे। अगर सेकंड वाले ऑप्शन पे रखेंगे तो आपको अगर pendrive से डायरेक्ट सिस्टम करप्ट हुआ तो डायरेक्ट उसमें आप ऑन कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए जीपीटी पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे सेम रहेगा और यहाँ पे भी कुछ नहीं करना और यहाँ पे भी सेम रहेगा। ये देखिए ठीक है। और जीपीटी में आपको सेलेक्ट करना है अभी जो लेटेस्ट वर्जन जीपीटी में उसके ऊपर पे आके सेलेक्ट करना है और यहाँ पे सिंपली आपको स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। जो है मैं ये देखिए पहले pendrive लगाया मैंने, pendrive लगाने के बाद मैं ISO file open किया और यहाँ पे प्रोग्रेस जो आपके सामने। अभी देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है कि एडमिन, अगर आपके पास में लॉगिन अकाउंट में एडमिन, वहाँ पे आप एडमिन बनाना चाहते हैं वो भी बना सकते हैं, आपका मर्जी है, लेकिन मैं नहीं बनाना चाहता हूँ। और उसके बाद में ऐसा विंडो आएगा, ये वार्निंग देगा कि आपकी जो जो pendrive है वो पूरी मतलब जो भी उसका डाटा है वो डिलीट होने वाला है, तो वहाँ पे वार्निंग दे रहा है, उसको मैं ओके कर दूँगा। और अभी जो मेरी जो bootable pendrive है वो Windows 10 के लिए प्रिपेयर होने के लिए रेडी है। और ये देखिए आपके सामने Windows 10 जो बूटेबल है यहाँ पे प्रिपेयर हो रहा है। तो इसमें कुछ टाइम लग सकता है। जो अपना ISO file है और ये Rufus सॉफ्टवेयर उसको कन्वर्ट करेगा दोनों को मर्ज करके, जिसके बाद में जो आपका विंडोज़ का जो फाइल है ये देखिए अभी यहाँ पे हो चुका है कम्प्लीटली। और यहाँ पे होने के बाद में मैं क्या करता हूँ, इसके बाद में यहाँ पे दो परसेंट का भी थोड़ा सा और बाकी है, उसको होने देते हैं अपन। इस प्रकार से आपका फ़ाइल इंस्टॉल हो जाएगा और आपका pendrive रेडी हो जाएगा। अभी आप किसी भी सिस्टम में, जो भी सिस्टम आपके पास में, उसमें आप विंडोज़ का जो pendrive है वो रेडी हो गया। किसी भी सिस्टम में आप विंडोज़ इंस्टॉल कर सकते हैं सिंपली, कुछ भी नहीं करना है। और आपके पास ये pendrive रहेगी तो कभी भी आपको सिस्टम करप्ट होने का, सिस्टम कंप्यूटर ख़राब होने का कोई डर नहीं रहेगा। तो अब आप भी अपने पास में pendrive बना के रखिए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिए ताकि जो नए वीडियो है मेरे आने वाले उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और बहुत ही आगे ज़बरदस्त वीडियो आने वाले हैं। तो दोस्तों मेरे को आशा है कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा।
तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में रिप्लाई ज़रूर करें कि वीडियो आपको कैसा लगा। ये देखिए अभी इंस्टॉलेशन जो है उसका सेटअप भी आपको यहाँ पे सामने नज़र आ रहा होगा। ये देखिए थोड़ा सा अभी बैलेंस रह रहा है, वो भी हो जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आप भी अपना जो pendrive है उसको बूटेबल बना के रख सकते हैं विंडोज़ के लिए, और बूटेबल बना के रख सकते हैं ताकि आपको भी कभी भी ज़रूरत पड़े अपने सिस्टम में विंडोज़ इंस्टॉलेशन की तो इमीडिएटली आप कर सकते हो। कहीं पे भी पीसी रिपेयर स्टोर पे या कंप्यूटर वाले के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं आशा करता हूँ आप आज की ये जो मेरी वीडियो है आपके लिए बहुत ही बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है मेरी ओर से। तो और इसमें आपको समझ में आ गई है। देखिए आपकी जो pendrive अभी रेडी का जो ऑप्शन आ गया इस प्रकार से रेडी हो गई है, ये देखिए। तो दोस्तों बस आज के लिए इतना ही, और फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। Thank you so much, फिर मिलेंगे नई।